नमस्कार दोस्तों, प्रवीण का आपको प्यार भरा नमस्कार। इस नए वीडियो में आपका स्वागत है। हम हमेशा नई दिलचस्प kahaniya लेकर आते हैं। अब सुनिए आगे की कहानी, तीसरे फकीर की कहानी। हे दयालु सुंदरी, मेरी कहानी बहुत ही हैरतकारी है। इन दोनों शहजादों की दाहिनी आंखें परिस्थितिवश गईं, लेकिन मेरी आंख मेरी ही मूर्खता और मेरे ही अपराध के कारण फूटी। मैं इसका विस्तृत वर्णन करता हूं। मेरा नाम अजब है और मैं महाऐश्वर्यशाली बादशाह किसब का बेटा हूं। पिता के स्वर्गवास के बाद मैं सिंहासनारूढ़ हुआ और उसी शहर में रहने लगा जिसे मेरे पिता ने अपनी राजधानी बनाया था। मेरी राजधानी समुद्र के किनारे बसी थी। उसकी रक्षा के लिए डेढ़ सौ युद्धपोत तैयार रहते थे। इसके अलावा दूरस्थ व्यापार के लिए पचास जहाज थे और बहुत से दूसरे जहाज भी लंगर डाले रहते थे कि लोग उन पर बैठकर समुद्र में सैर सपाटा किया करें। मेरे राज्य में कई अन्य शहर और द्वीप भी थे। एक बार मेरी इच्छा हुई कि मैं अपने राज्य के नगरों और द्वीपों को जाकर देखूं, वहां के निवासियों को जो मेरे पिता की मृत्यु से शोकाकुल थे सांत्वना दूं और उन्हें आदेश दूं कि वे नागरिक कार्यों और व्यापार में तत्परता से लगे रहें। साथ ही मुझे यह शौक हुआ कि मैं जहाज चलाना सीखूं। इस उद्देश्य से मैं एक बड़े जहाज पर सवार होकर चला। मेरे जहाज के साथ दस जहाज और चल रहे थे। चालीस दिन तक वायु हमारे अनुकूल रही, लेकिन फिर ऐसा तूफान आया कि हम जीवन की उम्मीद खो बैठे। दूसरे दिन आकाश साफ हो गया। हम लोग एक द्वीप पर उतर पड़े। दो दिन आराम करने और जहाज के भंडार भरने के बाद हम फिर चले। उम्मीद थी कि दस दिन में हम अपने देश को वापस पहुंच जाएंगे, लेकिन ऐसा न हुआ। कारण यह था कि जहाज एक अन्य तूफान में रास्ते से भटक गए थे। हमारे कप्तान ने एक आदमी को मस्तूल पर चढ़ाया कि शायद कहीं जमीन दिखाई दे। उसने बताया कि दाईं तरफ कोई काली सी वस्तु दिखाई दे रही है, शायद भूमि हो। लेकिन यह सुनकर कप्तान सिर पीटने और बाल नोचने लगा और बोला, हे मालिक, अब हम सब खत्म हो जाएंगे, हमारे बचने का कोई उपाय नहीं है। यह कहकर वह और बुरी तरह रोने पीटने लगा। उसकी यह दशा देखकर अन्य मांझी भी घबरा गए। मैंने हैरान होकर कप्तान से पूछा कि हम क्यों खत्म हो जाएंगे। उसने बताया कि तूफान के कारण हमें दिशा ज्ञान नहीं रहा और हम रास्ता से भटक गए और अब हवा के कारण हमारा जहाज उस काली वस्तु के पास जा पहुंचेगा। वह एक चुंबक का पहाड़ है। जहाज वहां पहुंचेगा तो उसकी सारी कीलें और लौह पट्टिकाएं लकड़ी से अलग होकर उससे जा चिपकेंगी और जहाज टुकड़े टुकड़े हो जाएगा। चुंबक पत्थर में यह गुण होता है कि वह लोहे को आकृष्ट करता है और जैसे जैसे लोहा उसके समीप आता है कि चुंबक की आकर्षण शक्ति बढ़ जाती है।
सैकड़ों जहाजों के लोहे के टुकड़े इस पर्वत में जा चिपके हैं, जिनके कारण वह ऊपर से नीचे तक लोहे के टुकड़ों से ढंक गया है और रंग में काला दिखाई देता है। कहते हैं, यह पहाड़ बहुत ऊंचा है, उसके सभी किनारे ढलवां हैं। उसकी चोटी पर एक बहुत बड़ी पीतल की गोल और मोटी चादर है, जो पीतल के खंभों पर टिकी हुई है। उस चादर पर एक घुड़सवार की मूर्ति पीतल की बनी हुई है। सवार की छाती पर एक सीसे की तख्ती लगी है, जिस पर कुछ जादू के अक्षर खुदे हैं। कहते हैं कि पहाड़ की आकर्षण शक्ति का कारण वही मूर्ति है। यह कहकर कप्तान फिर रोने पीटने लगा और उसके साथ जहाज के दूसरे मांझी भी रोने चिल्लाने लगे। मुझे भी लगने लगा कि मेरी उम्र अब खत्म होने को है और मेरी मौत मुझे खींच कर यहां लाई है। सभी लोग इस चिंता में पड़े कि कैसे अपने प्राणों की रक्षा करें। वह लोग यह भी कहने लगे कि जो कोई हमारे प्राण बचाए, हम सदा के लिए उसके गुलाम हो जाएंगे। सबने कोई न कोई उपाय सोच लिया। सुबह को हमारा जहाज उस काले पहाड़ के सामने जा पहुंचा। उसे देखकर सबके छक्के छूट गए और जो उपाय लोगों ने बचाव के लिए सोचे थे सब भूल गए और जहाज में ऐसा करुण क्रंदन होने लगा जिसका ठिकाना न था। दोपहर को वही हुआ जो अनुभवी कप्तान ने कहा था, यानी पहाड़ ने जहाजों को इतनी जोर से खींचा कि उनकी कीलें और लोहे की दूसरी चीजें उड़ उड़कर पहाड़ से चिपकने लगीं। जहाजों के टूटने से महाभयानक शब्द होने लगा और कुछ ही क्षणों में ग्यारहों जहाज सागर तल में समा गए। उन जहाजों की किसी वस्तु और किसी इंसान का पता न लगा। एक मैं ही भगवान की दया से जीता रहा। संयोग से एक जहाज का टुकड़ा मेरे हाथ आ गया और मैं उसी के सहारे तैरने लगा। कुछ ही देर में मैं किनारे पर पहाड़ के नीचे पहुंचा। मैं पहाड़ पर चढ़कर सुरक्षित होना चाहता था, लेकिन वह ऐसी खड़ी ढलान का पहाड़ था कि कहीं ऊपर जाने की गुंजाइश ही नहीं मालूम होती थी। अचानक मुझे एक ओर नीचे से ऊपर जाते हुए मानव पद चिन्ह गहरे खुदे हुए दिखाई दिए, जिनसे ऊपर तक सीढ़ियां सी बन गई थीं। मैंने भगवान का नाम लेकर चढ़ना शुरू किया। चढ़ने की जगह बड़ी तंग थी और कहीं भी दूसरा रास्ता नहीं दिखाई देता था। साथ ही हवा इतने वेग से चल रही थी कि हर क्षण गिरने का भय था। लेकिन भगवान की कृपा से मैं धीरे धीरे ऊपर तक जा पहुंचा और पीतल के गोले के अंदर जाकर भगवान को धन्यवाद देने लगा कि उसने इतनी कठिन परिस्थितियों में भी मुझे जीवित रखा। रात हो गई थी, इसलिए उसी वृत्त के अंदर लेटकर सो गया। स्वप्न में देखा, मुझसे एक बूढ़ा कह रहा है, ए अजब, जागने पर अपने पांवों के नीचे की भूमि खोदना। तुम्हें एक पीतल का धनुष और सीसे के तीन बाण मिलेंगे। वे तीनों तीर घोड़े पर सवार मूर्ति को मारना, इससे मूर्ति समुद्र में जा गिरेगी और घोड़ा तेरे पैरों के पास आ गिरेगा। तुम घोड़े को वहीं भूमि में गाड़ देना। इसके बाद समुद्र में तूफान आएगा और वह चढ़ने लगेगा, यहां तक कि तुम्हारे पास आ जाएगा और एक छोटी नाव से तुम एक अन्य समुद्र में पहुंच जाओगे और फिर अपने शहर को पहुंच जाओगे। लेकिन खबरदार, इस सारे समय में भगवान का नाम बिल्कुल नहीं लेना। इसके बाद मेरी आंख खुल गई। मैं अपने छुटकारे का उपाय जानकर अति खुश हुआ।
बूढ़े के कहने के अनुसार धरती को खोदा तो उसमें से तीन बाण और धनुष निकले। मैंने कमान से तीनों तीर पीतल के घुड़सवार पर छोड़े। तीसरे तीर के लगते ही सवार की मूर्ति समुद्र में गिर गई और घोड़े की मूर्ति मेरे पांवों के पास आ गिरी। मैंने उसे उसी जमीन में गाड़ दिया जहां से धनुष और बाण निकाले थे। अब समुद्र चढ़ने लगा और चढ़ते चढ़ते पीतल के घेरे के पास आ गया। जहां मैं था वहां एक नाव भी आ लगी जिसमें पीतल का मांझी बैठा था। मैं नाव पर बैठ गया। बूढ़ा आदमी की हिदायत को ध्यान में रखकर मैंने भगवान का नाम न लिया, बल्कि अपना मुंह बंद ही रखा। पीतल का मांझी नौ दिन तक नाव चलाता रहा और ऐसी जगह पहुंच गया जहां आसपास कई द्वीप दिखाई दे रहे थे। मैं बहुत खुश हुआ कि अब कठिनाइयों से उभर जाऊंगा और इसी दशा में भगवान को धन्यवाद दे बैठा। तुरंत ही मांझी समेत वह नाव समुद्र में डूब गई। अब मैं फिर तैरने लगा और एक द्वीप की ओर जाने लगा। कई घंटे तक तैरता रहा, यहां तक कि शाम होने लगी और मेरे हाथ पांव भी थकन से ऐसे भारी हो गए कि तैरा ही नहीं जाता था। ऐसे ही में एक बड़ी भारी लहर आई और उसने मुझे तट पर ला फेंका। मैं दौड़कर आगे चला गया कि कहीं दूसरी लहर आकर मुझे वापस समुद्र में न खींच ले जाए। मैंने अपने कपड़े उतारकर निचोड़ा और हवा में हिलाकर सुखाए। फिर मैं इधर उधर घूमकर देखने लगा। कई फल वाले पेड़ दिखाई दिए, लेकिन वहां आदमी कोई नहीं दिखाई दिया। मैंने कई फल खाए और इस तरह अपनी भूख और थकान दूर की। इसके बाद मैंने अपनी चिंता छोड़ दी और सोचा कि जो भगवान करेगा ठीक ही होगा। थोड़ी देर बाद देखा कि एक छोटा सा जहाज पाल उड़ाता हुआ उस द्वीप की ओर आ रहा है। पहले मैंने सोचा कि वह तट पर आए तो मैं उसके पास जाऊं। फिर सोचा कि अच्छी तरह देख लेना चाहिए, ऐसा तो नहीं कि उसमें लुटेरे हों या मेरे दुश्मन हों। इसलिए मैं एक घने और ऊंचे पेड़ पर चढ़ गया और छुपकर बैठ गया और ध्यानपूर्वक देखने लगा कि जहाज के लोग क्या करते हैं। कुछ ही देर में जहाज किनारे पर रुका और उसमें से बहुत से आदमी फावड़े और दूसरे औजार लेकर निकले। फिर वे कुछ दूर जाकर भूमि खोदने लगे। खोदते खोदते वे एक दरवाजे तक पहुंच गए। फिर वे जहाज में वापस गए और उसमें से बहुत सी खाद्य चीजें और बिस्तर, फर्श आदि के बोझों को लादे हुए उसी दरवाजे को उठाकर नीचे चले गए। फिर वे लोग जो नौकर चाकर झांत होते थे, जहाज में जाकर एक बूढ़ा आदमी और चौदह पंद्रह साल के अति सुंदर बालक को लाए और सबके सब दरवाजे से नीचे उतर गए, जहां स्पष्टतः ही कोई मकान बना हुआ था। वहां से लौटकर उन्होंने दरवाजा बंद कर दिया और उस पर मिट्टी डालकर बराबर कर दी। लेकिन वे वापस हुए तो वह सुंदर बालक उनके साथ नहीं था। मुझे यह सब बातें देखकर अत्यंत हैरत हुआ। मैं कुछ देर और देखता रहा। वह जहाज फिर चल पड़ा और जब मैंने देखा कि वहां कोई नहीं है तो पेड़ से उतरकर उस स्थान पर गया जहां पर उन्होंने भूमि खोदी थी। मैंने वहां की मिट्टी हटाई तो देखा कि एक बड़ा चौकोर पत्थर रखा है। उसे उठाया तो दिखाई दिया कि नीचे तक सीढ़ियां गई हैं। मैं उतरकर नीचे गया तो देखा कि बहुत बड़ा मकान है जहां हर तरफ कालीन बिछे हैं।
दालान में कालीन पर सुंदर गद्दे पड़े हैं, जिन पर सुनहरे गिलाफ चढ़े हैं। वहां पर बालक बैठा था। वह एक हल्का सा पंखा झल रहा था। उसके पास दो बड़ी मोमबत्तियां जल रही थीं। कई गुलदस्ते और खाने पीने की बहुत सी चीजें उसके पास रखी थीं। मुझे वहां देखकर वह बालक घबरा गया। मैंने उसे तसल्ली देते हुए कहा कि तुम मुझसे डरो नहीं, तुम तो शहजादों जैसे लगते हो। मैं तुम्हारे जैसे बच्चों को किसी प्रकार की हानि नहीं पहुंचाना चाहता। मुझे यह देखकर दुख हुआ कि तुम्हारे साथ ही तुम्हें जीते जी ही इस कब्र में गाड़ गए हैं। खैर, अब तुम चिंता न करो, मैं तुम्हें इस कब्र से निकाल दूंगा। लेकिन पहले तुम अपना किस्सा तो बताओ कि वे लोग तुम्हें यहां क्यों गाड़ गए हैं। देखो, सब कुछ निडर होकर सच सच बताना, कुछ छुपाना नहीं। यह तो मैं देख चुका हूं कि उन सब लोगों ने मिलकर तुम्हें यहां दफन किया है और शायद तुम यहां पर जबरदस्ती लाए गए हो। लेकिन मैं यह जानना चाहता हूं कि उन लोगों ने ऐसा क्यों किया। मेरी बातों से लड़के को तसल्ली हुई। उसने मुझे अपने पास बैठने को कहा और जब मैं बैठ गया तो उसे अपना वृत्तांत आरंभ किया। हे महानुभाव, मेरी कहानी बड़ी हैरतजनक है, आप उसे सुनकर स्तंभित रह जाएंगे। मेरा पिता एक जौहरी है। उसने अपनी लगन और बुद्धिमानी से बहुत साधन एकत्रित किया है। उसके सैकड़ों नौकर चाकर और बहुत सी कोठियां हैं। वह अपने जहाजों पर सवार होकर देश देश घूमता है। हर स्थान पर उसके गुमाश्ते हैं जो उसकी ओर से रत्नों का क्रय विक्रय करते हैं। इतना प्रचुर धन होने पर भी मेरे पिता के यहां बहुत दिनों तक कोई संतान नहीं हुई। एक रात उसने स्वप्न में देखा, कोई कह रहा है कि तुम्हारे यहां एक पुत्र होगा, लेकिन उसकी आयु बहुत कम होगी। यह स्वप्न देखकर मेरे पिता को बड़ा दुख और चिंता व्याप्त हुई। उसके कुछ दिनों बाद मेरी माता ने मेरे पिता को बताया कि मुझे गर्भ रह गया है। उसके नौ महीने बाद मैं पैदा हुआ। मेरे जन्म पर सारे परिवार वालों और नातेदारों को अतीव खुशता हुई, लेकिन मेरे पिता को अपना स्वप्न याद करके दुख ही बना रहता था। इसलिए उसने ज्योतिषी लोगों से सलाह ली। उन्होंने कहा, इस बालक को चौदहवें साल में मृत्यु का भय है। अगर उस समय बच गया तो फिर यह बहुत दिन जिएगा और इसकी आयु काफी लंबी होगी। उन्होंने कहा कि हमें ग्रहों से यह भी झांत हुआ है कि अजब नाम का बादशाह एक पीतल के घुड़सवार को, जो एक चुंबक के पर्वत की चोटी पर मौजूद है, समुद्र में गिरा देगा। उसके पचास दिन के बाद अजब बादशाह इस लड़के को मार डालेगा। मेरा पिता तो पहले ही से स्वप्न देखकर दुखी था। अब ज्योतिषियों से यह सुनकर और भी चिंता में पड़ गया और रात दिन यह सोचता रहता कि इस लड़के की जान कैसे बचाई जाए। इसीलिए उसने यह तहखाने का मकान बनवाया। मुझे चौदहवां साल लगा तो दूसरे ही दिन ज्योतिषियों ने आकर कहा कि दस दिन हुए बादशाह अजब ने पीतल के घुड़सवार को समुद्र में गिरा दिया है। यह सोचकर मेरे पिता की चिंता और बढ़ी और वह घंटों तक सोचता रहा कि मेरे सर से ग्रह कैसे टले।
आखिरतः उसने इस निर्जन द्वीप में पहले से बनाए हुए भूमिगत आवास में मुझे बंद करने का निश्चय किया। उसने सोचा कि बादशाह अजब जैसा ताकतवर इस निर्जन द्वीप में क्यों आएगा और आएगा भी तो यह तहखाना कैसे पाएगा। इसलिए चालीस दिन तक मुझे इस मकान में बंद कर दिया जाए, जिससे न मैं किसी को देखूं न कोई मुझे देखे। यही कारण है मेरे इस स्थान पर लाए जाने का। जब वह बालक अपनी बात कह चुका तो मैं मन ही मन ज्योतिषियों को त्रिकालदर्शी होने के दावे पर हंसने लगा। मैं सोचने लगा, ऐसे प्यारे निर्दोष बालक की मैं क्यों हत्या करने लगा। उसे दिलासा देने के ख्याल से मैंने उसे अपना नाम तो न बताया, लेकिन उससे कहा, तुम्हें अब डरने की बिल्कुल जरूरीता नहीं है, मैं तुम्हारी रक्षा के लिए यहां आ गया हूं। यह संयोग ही है कि तुम्हारा रक्षक मैं बना, क्योंकि आज ही तट के निकट मेरा जहाज डूबा और मैं अकेला उसमें से बचा और तैरता हुआ इस द्वीप पर आया, जहां पर मैंने तुम्हारा हाल देखा। तुम भगवान पर भरोसा रखो, किसी प्रकार की चिंता अपने मन में न लाओ। ज्योतिषियों की भविष्यवाणी कभी सच्ची नहीं होगी। मैं यहां रहकर चालीस दिन तक तुम्हारी सेवा और रक्षा करूंगा और भगवान की दया से यह चालीस दिन की अवधि भी कुशलतापूर्वक बीत जाएगी। जब तुम्हारा पिता तुम्हें लेने के लिए आएगा तो मैं भी तुम्हारे साथ तुम्हारे देश चला जाऊंगा और वहां से किसी जहाज पर अपने देश के लिए रवाना हो जाऊंगा। मैं आजीवन तुम्हारा एहसान न भूलूंगा। मैंने इस प्रकार उससे धैर्य देने वाली बहुत सी बातें की। मैंने ध्यान रखा कि भूल से भी मेरी जिह्वा पर मेरा या मेरे पिता का नाम न आए, क्योंकि इससे उस बालक के मन में बिना मतलब भय उत्पन्न हो जाता। उसका जी बहलाने के लिए मैं तरह तरह की कहानियां और अन्य प्रकार के वृत्तांत सुनाता रहा। वह बालक अत्यंत कुशाग्र बुद्धि जान पड़ता था और इतने दिनों तक चुपचाप रहने के बाद मुझे उससे वार्तालाप करके बड़ी खुशता हो रही थी। रात हुई तो हम दोनों ने मिलकर खाना किया। उसका पिता इतनी खाद्य सामग्री रख गया था कि दो क्या तीन आदमियों तक को चालीस इकतालीस दिन तक काफी होती। रात होने पर हम लोग खाना करने के उपरांत सो गए। दूसरे दिन सुबह जागने पर मैं उसके हाथ मुंह धोने के लिए उसके पास जल ले गया। फिर हम लोगों ने लजीज व्यंजनों का नाश्ता किया। दिन भर उसके साथ शतरंज और चौपड़ खेलकर उसका जी बहलाता रहा। रात को खाना करके हम लोग फिर सो रहे। हम लोग इसी प्रकार दिन व्यतीत करने लगे और इसके कारण हम दोनों में एक दूसरे के हर स्नेह बहुत बढ़ गया। विशेषतः मुझे तो वह बालक प्राणों से भी प्यारा लगने लगा। मुझे विश्वास हो गया कि ज्योतिषियों का यह कथन सिर्फ बकवास था कि बालक अजब बादशाह के हाथ से मारा जाएगा, क्योंकि अजब बादशाह को, यानी मुझे, तो यह जान से प्यारा है। मैं इसकी हत्या क्यों करूंगा? इसी प्रकार उनतालीस दिन तक हम दोनों हंसी खुशी उस घर में रहे। चालीसवें दिन वह सवेरे जागा तो बड़ा खुश था। कहने लगा, देखिए महोदय, आज चालीसवां दिन है। भगवान की दया से और आपके अनुग्रह से मैं सही सलामत हूं।
मेरा पिता जब सुनेगा कि आपने इस अवधि में मेरी कितनी सेवा की है और मेरा कितना एहसान किया है, तो वह आपका अत्यंत कृतज्ञ होगा और आपको सुरक्षापूर्वक आपके देश में पहुंचा देगा। फिर उस लड़के ने मुझसे कहा कि मेरे लिए कुछ जल गर्म कर दीजिए ताकि मैं अच्छी तरह नहाकर नए कपड़े पहनूं, क्योंकि मेरा पिता आज मुझे लेने के लिए आएगा। मैंने पानी गर्म करके उसके नहाने धोने का प्रबंध कर दिया। नहाने के बाद वह बिस्तर में आ लेटा। मैंने उसे लिहाफ उड़ा दिया और वह कुछ देर के लिए सो गया। सोकर उठने पर उसने कहा कि महोदय, मेरा जी करता है कि खरबूजा खाऊं, आप एक खरबूजा और थोड़ी सी मिश्री मेरे लिए ले आइए। मैंने जाकर खरबूजों के ढेर में से एक अच्छा खरबूजा छांटा और उसे चीनी की तश्तरी में रखकर उसके पास लाया। फिर मैंने उससे पूछा कि इसे काटने के लिए छुरी चाहिए, छुरी कहाँ है? उसने कहा, मेरे सिरहाने की तरफ जो आला है उसमें छुरी रखी है। ताक ऊंचा था, मैं उस तक नहीं पहुंच सका, इसलिए मैंने उछलकर छुरी उठाना चाहा, फिर भी यह न हो सका। इसलिए मैं एक मोखे का सहारा लेकर ऊंचा हुआ और छुरी मेरे हाथ में आ गई। मैं चाहता था कि धीरे से उतर जाऊं, लेकिन संयोग से मेरा पांव फिसल गया और मैं संभल ही न सका। मैं उस जौहरी के बेटे के ऊपर ही गिरा और मेरे हाथ की छुरी उसके दिल में घुस गई और वह तड़प कर वहीं ठंडा हो गया। मुझे अत्यंत शोक हुआ। मैंने अपने कपड़े फाड़ डाले और सिर और छाती पीटने लगा और पछाड़े खाकर जमीन पर गिरने लगा। मैं बराबर रो रो कर कहता था कि इस अभागे दिन में कुछ घड़ियां रह गई थीं। यह समय भी टल जाता तो लड़के की जान बच जाती। ज्योतिषियों का कहना ठीक ही निकला और मैं अभागा ही इस प्यारे बच्चे की मृत्यु का कारण बना। मैंने आकाश की ओर मुख किया और दोनों हाथ उठाकर कहने लगा कि हे सर्वशक्तिमान परमेश्वर, तू सब कुछ देख रहा है और तू सब कुछ जानता है। तुझे ज्ञात है कि इस बालक को मैंने जानबूझकर नहीं मारा है। यदि इसकी मृत्यु में मेरा तनिक भी दोष हो तो तू इसी समय मेरे प्राण ले ले। इसी प्रकार मैं बहुत देर तक जौहरी के पुत्र की लाश के पास बैठकर रोता कल्पता रहा। जब दिन थोड़ा सा ही बाकी रहा तो मैंने सोचा कि अब इसका बाप इसे लेने को आता होगा। मेरी इतने दिनों की सेवा व्यर्थ गई। अब मैं क्या मुंह लेकर उससे मिलूं? अब मेरा यहां ठहरना ठीक नहीं। यह सोचकर मैं मकान से निकला और जीने पर पत्थर रखकर उस पर मिट्टी डालकर बराबर कर दी। बाहर निकलकर देखा तो जौहरी का जहाज पाल उड़ाए चला आता है। मैंने सोचा, जौहरी मुझे देखेगा तो अपने बेटे का हत्यारा समझकर मुझे अपने नौकरों से मरवा डालेगा। कारण यह है कि मैं झूठ नहीं बोलता, इसलिए मैं एक ऊंचे और घने पेड़ पर चढ़ गया और देखने लगा। जहाज ने किनारे पर लंगर डाला और उसमें से बूढ़ा जौहरी अपने नौकरों के साथ निकलकर हंसी खुशी किनारे पर आया। तहखाने के पास जाकर उन लोगों ने पत्थर हटाकर जीने का रास्ता खोला, लेकिन अब बूढ़े की खुशता गायब हो गई और उसके मुंह पर झाई सी फिर गई। कारण यह था कि उसने अपने पुत्र का नाम लेकर पुकारा तो अंदर से कोई उत्तर न आया।
जब वे लोग अंदर गए तो देखा कि लड़का मरा पड़ा है और उसके दिल में छुरी घुसी है, क्योंकि मुझे छुरी निकालने का ध्यान नहीं रहा। लाश को देखकर उन लोगों में अचानक रोना चिल्लाना शुरू हो गया। उन लोगों का विलाप और मृत बालक का उनके मुंह से गुणानुवाद सुनकर मुझे भी रोना आ रहा था। बूढ़ा जौहरी तो बेचारा अपने पुत्र का शव देखकर अचेत ही हो गया। उसके सेवकों ने उसे तहखाने से बाहर निकालकर उसी पेड़ के नीचे बिठाया जिसके ऊपर मैं छुपा बैठा था। फिर वे लड़के की लाश को बाहर लाए, उसे नहलाया और सफेद कफन पहनाया और कब्र खोदकर उसमें लाश उतार दी। लड़के के पिता ने, जो इस बीच बराबर रोता रहा था, तीन बार कब्र में मिट्टी डाली और फिर उसके सेवकों ने कब्र को मिट्टी से ऊपर तक भर के बराबर कर दिया। इसके बाद वे लोग तहखाने में गए और वहां से बची हुई खाद्य चीजें और वस्त्र बाहर लाकर जहाज पर ले गए। कुछ ही देर में उनका जहाज उन सबको लेकर देश को चल दिया। उसके बाद देर बाद मैं पेड़ से उतरा और उसी तहखाने में चला गया। अब मेरा नियम यह हो गया था कि रात में उसी घर में रहता और दिन में इधर उधर घूमकर वहां से निकलने के लिए रास्ते की खोज करता रहता। भूख लगने पर जंगली फलों आदि से पेट भरता रहता। इसी प्रकार लगभग एक महीना और बीत गया। फिर मैंने देखा कि समुद्र का जल धीरे धीरे घट रहा है। समुद्र के घटने से द्वीप का विस्तार बहुत बढ़ गया। समुद्र इतना घटा कि जहां सबसे गहरा था वहां भी कमर के बराबर पानी रह गया और किनारे से दूसरी ओर की भूमि दिखाई देने लगी। कुछ समय के बाद पानी और घटा और पिंडलियों के बराबर हो गया। अब मैंने उसे पार करने की सोची। समुद्र सूखने से मीलों तक बालू निकल आई थी। बड़ी कठिनाई से वह बालू भूमि पार करके समुद्र तट पर पहुंचा और पानी लांघ करके दूसरी भूमि पर पहुंचा। वहां दूर पर आग जलती दिखाई दी। मैंने सोचा, यहां पर इंसान रहते होंगे, क्योंकि बगैर मनुष्यों के आग कैसे जलेगी। पास जाने पर पता चला कि वह आग नहीं है, बल्कि तांबे का बना एक घर है जिस पर सूर्य की किरणें पड़ रही हैं। मैं सोच ही रहा था कि यह मकान किसका हो सकता है कि उसमें से दस नौजवान बाहर निकले और उनके साथ लंबे कद का एक बूढ़ा इंसान भी था। सारे जवान दाहिनी आंख से काने थे। मैं सोच ही रहा था कि ये लोग कौन हैं। इतने में उन्होंने स्वयं ही आकर मुझसे नम्रतापूर्वक पूछा कि आप कौन हैं और कहां से आए हैं। मैंने कहा कि मेरी कहानी बड़ी विचित्र और बड़ी लंबी है, यदि आप धैर्यपूर्वक सुन सकें तो मैं सुनाऊं। वे सब सुनने को बैठ गए और मैंने अपना वृत्तांत आद्योपांत सुना दिया। उन्हें यह सुनकर बड़ा हैरत हुआ। फिर वे लोग मुझे उस मकान के अंदर ले गए। उस मकान में कई बड़ी बड़ी दालानें और बारह दरियां पार करके फिर एक बड़ा सा नीला घर दिखाई दिया। उसके चारों ओर दस कमरे नीले रंग के बने हुए थे, जिनमें एक एक इंसान आराम से रह सकता था। कमरों के घेरे के बीच में एक दालान था जो उससे कुछ ऊंचा था। बूढ़ा इंसान दालान में जा बैठा और चारों ओर के कमरों में दसों जवान कालीनों पर बैठ गए। एक जवान ने मुझसे कहा, हे मित्र, तुम भी घर के बीच में बिछे हुए कालीन पर बैठ जाओ, लेकिन हम कुछ भी करें उसका कारण न पूछना, न यह पूछना कि तुम लोग दाहिनी आंख से काने क्यों हो। कुछ देर में वह बूढ़ा उठा और दसों काने जवानों के लिए खाना लाया।
उसने हर एक को खाने में से उसका भाग दिया और एक भाग मुझे भी दिया, जिसे मैंने खा लिया। भोजनोपरांत बूढ़ा आदमी ने हम लोगों को एक एक प्याला सुगंधित शराब का दिया। फिर उन लोगों ने मेरे वृत्तांत को, जो उन्हें अद्भुत और रोचक लगा था, दोबारा सुना। इसके बाद हम इधर उधर की बहुत सी बातें करते रहे। जब काफी रात बीत गई तो एक जवान ने बूढ़े से कहा कि हमारे सोने का समय हो गया है, अभी तुम हमारे दैनिक नियम की चीजें नहीं लाए। बूढ़ा एक कोठरी के अंदर जाकर वहां से दस थाल नीले ढक्कनों से ढके हुए लाया और हर जवान के सामने उसने एक एक थाल रख दिया। ढक्कन खोलने पर हर थाल में राख और काली स्याही थी। उन्होंने राख और स्याही को मिलाकर अपने अपने चेहरे पर मल लिया, जिससे वे सब क्रूप ही नहीं, भयानक भी दिखाई देने लगे। फिर वे सब चिल्ला चिल्ला कर रोने लगे और मुंह और सीना पीट पीट कर कहने लगे कि हाय, हमने कैसी भयानक मूर्खता की है और उसका हमें कैसा कुफ्ल मिला है। बहुत देर तक वे जवान इसी प्रकार रोते पीटते रहे। जब उन्होंने विलाप बंद किया तो वही बूढ़ा एक एक करके सभी के पास पानी और चिलमची ले गया। सभी ने अपना मुंह धोया और जो कपड़े फाड़ डाले थे उन्हें उतार कर बदला और अपने अपने कक्ष में जाकर सो रहे। उन लोगों की यह दशा देखकर मैं अत्यंत उत्कंठित हुआ। मैंने वचन दिया था कि उनसे कुछ न पूछूंगा, लेकिन मुझे उत्सुकता के कारण रात भर नींद न आई। दूसरे दिन सुबह हम सभी लोग सैर के लिए बाहर निकले तो मैंने उनसे कहा, सज्जनों, आप लोग हर तरह ज्ञानवान और बुद्धिमान हैं, लेकिन कल रात आप लोगों ने जो कुछ किया वह उन्मत्तों के अलावा कोई भी नहीं करेगा। मैं बड़ा परेशान हूं। मैंने आपको वचन दिया है कि मैं आपके काम कलाप के बारे में या आपके काने होने का कारण न पूछूंगा, लेकिन यह भी सत्य है कि अब यह बातें पूछे बगैर मुझसे रहा नहीं जाता है। इसलिए मैं आपसे पूछता हूं कि आप लोगों ने अपना मुंह क्यों काला किया और क्यों मातम किया, और यह भी कि आप सभी दाहिनी आंख से काने क्यों हैं। लेकिन उन्होंने कहा कि हम तुम्हें यह सब बातें नहीं बता सकते। अगर तुम्हें हमारे साथ रहना हो तो इन प्रश्नों को भूल जाओ। वह दिन भी बीता। रात को हम लोगों ने फिर अलग अलग खाना किया। उसके बाद बूढ़े ने फिर उन लोगों के सामने स्याही और राख से भरे थाल रखे और उन्होंने रोज की रस्म के तौर पर अपने मुंह काले किए और वहीं रोना पीटना शुरू किया। दूसरी बार यह सब देखकर मेरी उत्सुकता और बढ़ गई। अगले दिन मैंने उनसे कहा, हे मित्रों, अब मुझे आप लोगों की यह दशा चुपचाप बैठकर नहीं देखी जाती। आप कृपया अपनी बातें मुझे बताएं और कोई ऐसा भी उपाय बताएं जिससे मैं अपने देश में पहुंच जाऊं। उनमें से एक जवान ने मुझसे कहा, तुम हमारी दशा देखकर दुखी न हो। हम लोग तुम्हारे मित्र और हितचिंतक हैं, इसीलिए हम तुम्हें यह बातें नहीं बताते। कहीं ऐसा न हो कि तुम्हारी दशा भी हम लोगों जैसी हो जाए। वैसे तुम बहुत जोर देते हो तो हम बता भी सकते हैं, लेकिन उसका फल अच्छा नहीं होगा। मैंने कहा, मैं यह सब जानना चाहता हूं, फल चाहे जो कुछ हो। वह जवान बोला, देखो, हम तुम्हें एक बार फिर समझाते हैं कि इन बातों को जानने की जिद छोड़ दो। हमारा कहना मानो और इस बारे में कुछ न पूछो, वरना हमारी तरह तुम भी काने हो जाओगे।
मैंने कहा, इस बात के फलस्वरूप मुझे जो भी दुख पहुंचे मैं उसे सहने के लिए तैयार हूं। मैं इसे अपना ही दुर्भाग्य समझूंगा और आप लोगों में से किसी को इसके लिए दोष नहीं दूंगा। उस जवान ने कहा, देखो, अगर किसी कारणवश तुम्हारी दाहिनी आंख फूटी और तुम हमारे पास वापस आए तो तुम हमारे साथ नहीं रह पाओगे। तुम देख रहे हो कि यहां दस ही कक्ष हैं और दसों भरे हुए हैं। यहां अब ग्यारहवें आदमी के रहने की गुंजाइश नहीं है। मैंने कहा, मुझे यह भी स्वीकार है कि आप मुझे यहां न रहने दें, लेकिन अपना राज जरूर बताएं। जब उन दस जवानों ने देखा कि मैं अपनी बात पर अड़ा हुआ हूं तो उन्होंने एक भेड़ का वध किया और उसकी खाल उतारी। फिर छुरी मुझे दे दी और कहा, इसे होशियारी से रखो, ये तुम्हारे बहुत काम आएगी। हम लोग तुम्हें इस भेड़ की खाल में सी देंगे और यहां से हट जाएंगे। फिर यहां एक अति विशालकाय पक्षी जिसे रुक कहते हैं आएगा और तुम्हें भेड़ समझकर झपट्टा मारकर उठा लेगा और एक बहुत ऊंचे पहाड़ की चोटी पर रखकर तुम्हें खाना चाहेगा। हम पहले से होशियार किए देते हैं, ज्यों ही तुम्हें मालूम हो कि जमीन पर रखे गए हो, इसी छुरी से खाल को चीरकर बाहर निकल आना और जोर से चीखना। रुख पक्षी इससे डरकर भाग जाएगा। इसके बाद तुम निर्भय होकर आगे बढ़ जाना। कुछ दूर चलकर तुम्हें आलीशान महल मिलेगा। उस महल पर ऊपर से नीचे तक हर जगह सोने के पत्थर मढ़े हैं और जगह जगह पर बड़े सुंदर ढंग से हीरे और दूसरे रत्न जड़े हुए हैं। तुम निर्द्वंद्व रूप से मकान के दरवाजे से, जो हमेशा खुला रहता है, अंदर चले जाना। हम सभी एक एक करके उस मकान में रहे हैं, लेकिन उसमें क्या होगा यह बताने की जरूरत हम नहीं समझते और जो कुछ हमारे साथ हुआ वह भी नहीं बताएंगे, क्योंकि हमारी दशा ऐसी नहीं है कि उसके कहने सुनने से खुशी हो। तुम स्वयं ही वह सब देख सुन लोगे। ये जरूर कहते हैं कि हमारी तरह तुम भी दाहिनी आंख से काने हो जाओगे। वैसे तो तुम पर जो अभी तक बीता है और जो आगे बीतेगा वह सब लिखो तो पूरी पुस्तक तैयार हो जाएगी, लेकिन हम इससे अधिक कुछ न कहेंगे। जब जवान अपनी बात खत्म कर चुका तो मैंने भेड़ की खाल को अपने चारों ओर लपेट लिया। उन लोगों ने कुशलतापूर्वक मुझे इस तरह से सी दिया कि मेरे सांस लेने के लिए जगह रहे। मुझे इस प्रकार सीकर और जंगल में रखकर वे घर के अंदर चले गए। थोड़ी ही देर में रुख नामक विशाल पक्षी आया और भेड़ समझकर मुझे झपट्टा मारकर पंजों में दबाकर ले उड़ा और एक ऊंचे पहाड़ की चोटी पर ले जाकर रख दिया। नीचे जमीन लगते ही मैं छुरी से खाल फाड़कर बाहर आ गया और चीख मारी। पक्षी यह देखकर डर कर उड़ गया। मैं वहां से बताए हुए रास्ता पर चल दिया और तीसरे पहर के लगभग महल तक पहुंच गया। जैसा सुना था उससे भी अधिक अच्छा उसे पाया। खुले दरवाजे से अंदर पहुंचा तो अंदर एक और शानदार चौकोर मकान देखा, जिसके चारों ओर सौ दरवाजा थे। एक दरवाजा स्वर्ण का था और निन्यानबे चंदन की लकड़ी के थे। अंदर कई सुसज्जित वाटिकाएं और गृह थे। सामने एक बड़ी बारहदरी थी, जिसमें चालीस सुंदरी नवयौवनाएं उत्तमोत्तम वस्त्रालंकारों से सुसज्जित बैठी थीं। मुझे देखकर वे उठ खड़ी हुई। उन्होंने हंसकर मेरा स्वागत किया और कहने लगीं कि हम बहुत देर से आपकी प्रतीक्षा में थे।
फिर मुझे उन्होंने कुछ ऊंचे स्थान पर बिठाया। मैंने बहुत कहा कि मैं आप लोगों से ऊंचे पर बैठने का अधिकारी नहीं हूं, लेकिन वे नहीं मानी। वे बोली, आप हम सभी के पति और मालिक हैं और हम सब आपकी पत्नियां और दासियां हैं। उन्हें देखकर और उनकी बातें सुनकर जो खुशता मुझे हुई, उसका वर्णन संभव नहीं है। कोई सुंदरी मेरे पांव धोने को गर्म पानी लाई, किसी ने सुगंधित जल से मेरे हाथ धुलाए, किसी ने बेशकीमती वस्त्र लाकर मुझे पहनाए, कोई नाना प्रकार के लजीज व्यंजन मेरे सामने ले आई और उन्हें मेरे सामने सजा दिया। कोई नवयौवना सुगंधित शराब की सुराही और प्याला लेकर मुझे पिलाने के लिए आ गई। इसी प्रकार वे देर तक हंसी खुशी तरह तरह से मेरी सेवा करती रहीं। मैं यह सब देखकर इतना अभिभूत हुआ कि अब तक के अपने सारे दुख दर्द भूल गया और स्वयं को सारे संसार का अधिपति समझने लगा। मैंने उन सभी सुंदरियों के साथ बैठकर खाना और शराब पान किया। खाना के बाद वे मेरे चारों ओर बैठ गईं और उन्होंने मुझसे मेरी यात्रा का वृत्तांत पूछना आरंभ किया और मैंने बताना। इतने में रात हो गई। उन स्त्रियों ने मकान में बड़ी सुंदर रोशनी की और कुछ स्त्रियों ने मुझसे manohar ढंग से बातचीत करनी शुरू कर दी। फिर उन्होंने खाना के पात्र हटाकर फल, मिठाई, शरबत आदि शीशे के सुंदर पात्रों में लेकर सामने रख दिए और मुझे ऊंचे आसान पर बिठाकर मेरे चारों तरफ बैठकर गाने बजाने लगी और उनमें जो नृत्य में प्रवीण थीं वे नृत्य भी करने लगीं। इसी में आधी रात बीत गई। फिर उनमें से एक ने कहा कि आज आप बहुत दूर से आए हैं, अब आराम करें। उसने कहा कि शयन कक्ष तैयार हैं और सोने से पहले आप हम में से एक को चुन लें तो वह आपके साथ सो रहे। मैंने कहा, यह काम तो बड़ा कठिन और अनुचित होगा, क्योंकि सौंदर्य में तुम लोग एक से एक बढ़कर हो। मैं किसे चुनूं? फिर जिसे चुनूंगा उसके अलावा क्या दूसरों को बुरा नहीं लगेगा और क्या वे मेरी धृष्टता पर क्रुद्ध नहीं होगी? उस सुंदरी ने कहा, यह बात नहीं है। हम सबकी हार्दिक इच्छा है कि आपको खुश करें। हम में परस्पर जलन नहीं है। आप हम में से जिसका चाहे हाथ पकड़कर ले जाएं, कोई दूसरा बुरा नहीं मानेगा, क्योंकि हम सभी चाहते हैं कि आप एक एक करके हम सभी का भोग करें। आप हमसे प्रत्येक का आनंद उड़ाएंगे ही, किसी का आज तो किसी का कल, इसलिए हमें बुरा लगने का सवाल ही नहीं है। अब आप बगैर झिझक हम में से जिसे चाहें उसे अपने साथ ले जाएं। हम सब शहजादियां हैं, लेकिन आपकी सेवा के लिए हैं। यह सुनकर मैंने उसी सुंदरी की ओर हाथ बढ़ाया जिसने मुझसे ऐसी बुद्धिमानी की बातें की थीं। उसने तुरंत अपना हाथ मेरे हाथ में दे दिया। मैं उसके साथ अपने शयन कक्ष में आ गया और अन्य उनतालीस स्त्रियां अपने अपने शयनगार में चली गईं। दूसरे दिन सवेरे मैं अच्छी तरह उठ भी नहीं पाया था कि शेष उनतालीस स्त्रियों ने मेरे पास आकर अभिवादन किया और पूछा कि रात को आराम से तो सोए। हां, उनके आने के पहले मैंने वे सुंदर वस्त्र और रत्न पहन लिए थे जो मेरे सिरहाने रख दिए गए थे। कुछ देर बातचीत करने के बाद वे स्त्रियां मुझे स्नानागार में ले गईं और तरह तरह की मालिश करके मुझे स्नान कराया।
मेरे नहा चुकने के बाद उन्होंने दूसरे वस्त्राभूषण, जो पहले वस्त्र आदि से भी बरिया थे, मुझे पहनाया। इसके बाद सारे दिन, बल्कि आधी रात तक पहले दिन की तरह हास परिहास, किस्सा कहानी, खाना पीना और राग रंग चलता रहा। आधी रात हुई तो उन्होंने कहा कि आप हम में से जिसे चाहें चुन लें कि वह आपके साथ जाकर सो जाए। मैंने एक और सुंदरी का हाथ पकड़ा और उसे लेकर अपने शयन कक्ष में चला गया। सुबह उठकर फिर उन लोगों के साथ स्नानागार में चला गया। फकीर ने जुबैदा से कहा कि हे सुंदरी, मैं तुमसे किस प्रकार और कहां तक बताऊं कि कैसे आनंद और संतोष में मेरा समय बीतता रहा। दिन भर नाना प्रकार की खाने पीने और अन्य विलास सामग्री का उपभोग करता और रात को उन चालीस में से किसी एक सुंदरी को अपने शयन कक्ष में ले जाता। इसी प्रकार लगभग एक साल आनंदपूर्वक उस राजमहल में बीत गया। जब साल पूरा होने में एक दिन रह गया तो सुबह को वे सुंदरियां जो हमेशा खुशवदन होकर मुझसे मेरा रात का हाल पूछने आया करती थीं, आंखों में आंसू भरे हुए आईं और कहने लगी कि ऐ शहजादे, हम सब आपसे विदा होने के लिए आए हैं। आपको हम भगवान को सौंपते हैं, वही आपकी रक्षा करेगा। मुझे उनकी इस बात से बड़ा हैरत और दुख हुआ। मैंने उनसे पूछा, ऐसा क्या हो गया कि तुम लोग इतनी दुखी हो और यहां से विदा होने की बात क्यों कर रही हो? तुम्हें कहां जाना है और क्यों जाना है? भगवान के लिए मुझसे सारी बातें कहो। अगर तुम किसी संकट में हो और तुम्हें मेरी सहायता की जरूरता हो तो मुझसे जो भी सहायता बन पड़ेगी वह मैं करूंगा। उन्होंने कहा, कुछ नहीं हो सकता। भगवान की यही इच्छा है कि हम लोग हमेशा के लिए अलग हो जाएं और आज के बाद न आप कभी हमें देखें न हम आपको देखें। आपकी तरह पहले भी यहां कई लोग आए और फिर ऐसे अलग हुए कि हमें आज तक उनका कोई हाल मालूम नहीं हुआ। वही बात आपके साथ होने वाली है। यह कहने के बाद उन सभी ने विलाप करना आरंभ कर दिया। मैं और घबरा उठा और मैंने उनसे कहा कि तुम लोग साफ साफ बताती क्यों नहीं कि तुम्हारे दुख संताप का कारण क्या है। उन्होंने कहा कि हम आपको क्या बताएं, क्यों दुखी हैं। ये समय हमारे आपसे सदा के लिए बिछुड़ने का है। हाँ, एक बात है कि अगर आपको हमसे मिलने की उत्कट इच्छा हो और उसके लिए जो कसम करें उस पर दृढ़ रहें तो हम लोगों का आपसे फिर मिलन हो भी सकता है। मैंने कहा, मेरी समझ में कुछ भी नहीं आया कि तुम्हारी बातों का क्या अर्थ है। मैं तुम्हें ईश्वर की सौगंध दिलाता हूं कि सारी बात को साफ समझाकर कहो। अब उनमें से एक ने कहा, सबसे पहले तो आप यह समझ लीजिए कि हम चालीसों शहजादियां हैं। हम लोग इस स्थान पर एक साल तक आमोद प्रमोद के लिए आया करते हैं। इसके बाद चालीस दिन के लिए अपने जरूरी कार्यों के लिए अपने अपने देश चले जाते हैं। चालीस दिन बाद फिर एक साल के लिए इस महल में आ जाते हैं। कल हमारा यह साल पूरा हो गया, इसलिए आज हम लोग आपसे विदा ले रहे हैं। यही कारण है हमारे शोक और विलाप का। हम यहां से जाने के पहले आपको यहां के सौ कोठों की कुंजियां सौंप जाएंगे। हमारे पीछे आप सभी में घूम फिरकर अपना जी बहलाएं, लेकिन हम आपको अपनी सौगंध देते हैं कि इस स्वर्ण दरवाजा को न खोलना। अगर आपने इसे खोला तो हमारा आपका मिलन फिर कभी न हो सकेगा। लेकिन हमें मालूम है कि आप में इतना आत्मसंयम नहीं है कि उस दरवाजा को न खोलें।
आप उसे जरूर खोलेंगे और हमेशा के लिए हमसे बिछुड़ जाएंगे। यही कारण है कि हम सारी शहजादियां दुखी हैं। अगर भगवान ने आपको सद्बुद्धि दी और आपने उस स्वर्ण दरवाजा को न खोला तो आपको कभी कोई दुख न होगा। आप संपूर्ण आयु चैन से बिताएंगे और हमारे साथ हमेशा आनंद करेंगे। लेकिन अगर आपने हमारे कहने के विपरीत किया तो आपको बहुत अधिक शोक और कष्ट होगा और आपके कष्ट से हमें भी दुख और कष्ट होगा। हम फिर आपसे सौगंध देकर कहते हैं कि इस स्वर्ण दरवाजा को न खोलना। हमसे वादा कीजिए कि आप ऐसा नहीं करेंगे कि आप हमसे हमेशा के लिए बिछुड़ जाएं। हम वैसे इस स्वर्ण दरवाजा की चाबी अपने साथ भी ले जा सकते हैं, लेकिन यह अच्छा नहीं मालूम होता कि आप जैसे जिम्मेदार और बड़े आदमी पर अविश्वास करें और चाबी आपके हाथ में न दें। हां, एक बार फिर यह कहते हैं कि अगर आपने यह स्वर्ण दरवाजा खोला तो हमें और आपको अतीव कष्ट होगा। उनकी बातें सुनकर मैं भी दुखी हुआ। मैंने उनसे कहा, मुझे तुम लोगों से अलग होने का अत्यंत दुख है। खैर, किसी प्रकार यह चालीस दिन काटूंगा। तुम्हारी इस नसीहत को हमेशा याद रखूंगा कि यह स्वर्ण दरवाजा ना खोलूं। मुझे तो नहीं मालूम होता कि मुझ में इतना अधैर्य है कि तुमसे किया हुआ वादा तोड़ दूं। इससे अधिक साधारण बात क्या होगी कि मैं सौ दरवाजों को खोलकर घूमूं फिरूं और एक को खोलने से बाज रहूं। अगर तुम लोग इससे कठिन काम करने को कहती हो, उसे भी मैं स्वीकार कर लेता। तुम्हारी बात मानने में तो मेरा ही लाभ है। मैं भला ऐसी बात क्यों करूंगा जिससे मेरी गहरी हानि हो और तुम लोगों से भी हमेशा के लिए अलग होना पड़ जाए। मैं ऐसी बात कभी नहीं करूंगा। यह कहकर मैंने उन सभी को एक एक करके गले लगाया। इसके बाद वे सब चली गईं और मैं उस लंबे चौड़े राजमहल में अकेला ही रह गया। मुझे अत्यंत शोक हो रहा था। हालांकि वे केवल चालीस दिन बाद आने वाली थीं, तथापि उनके वियोग में मुझे एक एक घड़ी भारी पड़ रही थी। फिर मैंने अपना जी बहलाने को सोचा कि जिन दरवाजों की चाबियां मेरे पास हैं उन्हें खोल कर देखूं। मैंने सोचा कि निषेध तो केवल एक दरवाजा के खोलने का है, सो उसे नहीं खोलूंगा। इसलिए मैंने पहला दरवाजा खोला। अंदर गया तो देखा कि एक बड़ा भारी फलों का बाग है। ऐसा शानदार फलों का बाग संसार में शायद ही कोई और हो। उसमें सहस्रों सघन और सुंदर वृक्ष उचित दूरियों पर लगे थे। उनमें नाना प्रकार के सुस्वादु और आकर्षक रंगों के फल लगे हुए थे। उनमें से बहुत से फल ऐसे थे जिनका मैं नाम भी नहीं जानता था। उन वृक्षों में सिंचाई का प्रबंध इस प्रकार किया गया था कि एक बड़ी और पक्की नहर से काट काट कर छोटी छोटी नहरें इस कारीगरी से निकाली गई थीं कि प्रत्येक वृक्ष की जड़ में पानी पहुंचता था। उसके लिए किसी आदमी की जरूरत न थी कि पेड़ों की जड़ों में पानी पहुंचाए। इससे हर पेड़ हरा भरा रहता था। कई वृक्ष तो इतने अधिक फलों से लदे थे कि उनकी डालियां झुक गई थीं। कुछ वृक्षों में केवल इतना पानी पहुंचा था कि उनमें फल पकी हुई हालत ही में रहे।
बाग को ऐसे बुद्धिमानों ने लगाया था कि प्रत्येक वृक्ष को केवल उतना पानी पहुंचने का प्रबंध था जिससे वे सदैव हरे भरे रहें और ऐसा न हो कि सड़ गल जाएं। मैं बहुत देर तक उस बाग में घूमता फिरता रहा। वहां बहुत सी चीजें थीं जिन्हें देखकर मुझे हैरत होता और मैं प्रत्येक वस्तु को ध्यानपूर्वक देखता। फिर मैं उस बाग में वापस आया और उसके दरवाजे में ताला लगा दिया। फिर मैंने दूसरा दरवाजा खोला। इसके अंदर एक फूलों का बाग था। पहले बाग की जैसी कारीगरी ही से इस बाग के हर पौधे में उचित मात्रा में पानी पहुंचाने का प्रबंध किया गया था। संसार में कोई ऐसा फूल नहीं होगा जो उस वाटिका में न हो। गुलाब, चमेली, नरगिस, बनफशा, सौसन, चंपा, बेला, मोतिया आदि नाना प्रकार के फूल वहां पर खिले हुए थे। उनकी सुगंध हवा में भरी हुई थी और उसके कारण मस्तिष्क को बड़ा सुख मिल रहा था। मैं सुध-बुद्ध खोकर घंटों वहां घूमता रहा। फिर मैंने उस बाग का दरवाजा भी बंद किया और तीसरा दरवाजा खोला। उसके अंदर एक पक्षी गृह था। उसमें सारा फर्श संगमरमर का था और ऊंचाई से चंदन, आबनूस की लकड़ियों से बने पिंजरे लटक रहे थे जिनमें तोता, मैना, बुलबुल, लाल इत्यादि तरह तरह के पक्षी थे। वे अपनी मीठी बोलियों से चित्त खुश कर रहे थे। उन पिंजरों में दाने और पानी की कुल्हियां बेशकीमती पत्थरों की बनी थीं। इतना बड़ा पक्षी गृह था कि कम से कम आदमी उसकी संभाल के लिए जरूरी थे, लेकिन वहां एक भी आदमी दिखाई नहीं देता था। साथ ही इतनी सफाई भी थी कि एक दिन का इधर उधर पड़ा दिखाई नहीं देता था। शाम हुई तो सारे पक्षी अपने अपने पंखों में चोंच डालकर सो गए और मैं भी पक्षी गृह का ताला लगाकर अपने शयन कक्ष में आ गया और सो रहा। दूसरे दिन सुबह एक और दरवाजा खोला तो उसमें एक बड़ा महल देखा। उसमें चालीस प्रकोष्ठ बने थे, लेकिन सभी के दरवाजे खुले थे। एक कोठे में सिर्फ मोती भरे थे। मोतियों के विभिन्न आकारों के हिसाब से ढेर लगे थे। एक ढेर में कबूतर के अंडे जितने बड़े मोती थे, फिर उनसे छोटे मोतियों के कई ढेर थे। दूसरे कोठे में नीलम भरे थे, चौथे में सोने की ईंटें, पांचवें में अशर्फियां, छठे में चांदी की ईंटें, सातवें में मुद्रा की ढेरियां थीं। इसी प्रकार अन्य कोठों में किसी में पुखराज, किसी में पन्ना, किसी में मूंगा आदि रत्न भरे हुए थे। मैं इस असीम रत्नागार को देखकर आश्चर्यान्वित हुआ और सोचने लगा कि मैं कितना तकदीरशाली हूं कि इतने खजाने और चालीस सुंदर शहजादियों का मालिक हूं। फकीर ने जुबैदा से कहा कि हे सुंदरी, मैं उस ऐश्वर्य का जिक्र करने में असमर्थ हूं जो मैंने वहां देखा। उनतालीस दिनों तक मैं विभिन्न द्वारों में जाकर वहां की हैरतप्रद चीजें देखता रहा। चालीसवें दिन मेरे देखने के लिए सिर्फ एक दरवाजा रह गया। यह वही दरवाजा था जिसे खोलने को मुझसे मना किया गया था। मुझे शैतान ने बहका दिया और मैंने अपनी कस्में और वादे तोड़कर उस दरवाजे को भी खोल डाला।
दरवाजा खोलते ही उससे बड़ी तेज सुगंध आई, जिससे मैं सुधबुद्ध खो बैठा। होश में आया तो अंदर गया और ठहर कर उस गंध के कम होने की प्रतीक्षा करने लगा। फिर अंदर जाकर देखा तो बहुत बड़ा महल है, जिसके फर्श पर केसर बिछी है और सोने की तिपाइयों पर चांदी के दीपक जल रहे हैं, जिनमें इत्र के जैसे सुगंधित तेल भरे थे। इसी से वहां तेज सुगंध हो रही थी। और भी कई हैरत की चीजें मैंने वहां पर देखी। मैंने देखा कि एक ओर बहुत उम्दा मुश्की घोड़ा बंधा है। उसके सामने जो जलपात्र था उसमें गुलाब जल भरा हुआ था और खाने की नांद में तिल और ज्वार भरे थे। उस घोड़े की लगाम में सोने के पत्थर लगे थे। मैंने उस घोड़े की लगाम पकड़कर उसे बाहर निकाला कि बाहर के प्रकाश में उसे भली प्रकार देख लूं। बाहर लाकर मैं उस पर सवार हो गया और उसे चलने का इशारा दिया, लेकिन वह न चला। फिर मैंने उसे एक चाबुक मारा। चाबुक लगते ही घोड़ा भयानक रूप से हिनहिनाया और अपने पंखों से, जिन्हें मैंने पहले नहीं देखा था, उड़ चला। मैं घबराकर उसकी अयाल पकड़कर लटक गया। घोड़ा मुझे लेकर इतना ऊंचा उड़ा कि वहां से पृथ्वी बहुत छोटी दिखाई देती थी। फिर वह उतरकर उसी तांबे के मकान की छत पर पहुंच गया जहां पर मैं पहले पहुंचा था। वहां उसने अपने शरीर को इतने जोर का झटका दिया कि मैं पीठ के बल जमीन पर गिरा। घोड़े ने अपनी पूंछ मेरी दाहिनी आंख में मारी, जिससे वह फूट गई। फिर घोड़ा उड़ गया। मैं किसी तरह गिरता पड़ता नीचे आया। नीचे बारहदरी और उसके इर्द गिर्द बने हुए दस कमरों को देखकर मुझे विश्वास हो गया कि यह वही महल है जहां मैं पहले आया था। उस समय वे दस जवान वहां नहीं थे। मैं उनकी प्रतीक्षा करने लगा। कुछ देर में वे लोग बूढ़े आदमी के साथ वहां आए। उन्होंने न मेरी ओर कुछ ध्यान दिया, न मेरी आंख फूटने पर सहानुभूति प्रकट की। उन्होंने कहा, देखो भाई, हम लोग तो तुम्हारे दुर्भाग्य का कारण नहीं सिद्ध हुए। मैंने कहा, आप लोग ठीक कहते हैं, मुझ पर जो मुसीबत पड़ी वह अपनी ही मूर्खता के कारण पड़ी, लेकिन मैं जानना चाहता हूं कि इस मुसीबत को दूर करने का भी उपाय है या नहीं। उन्होंने कहा, अगर हम ऐसा उपाय जानते तो अपनी मुसीबत को दूर न कर लेते। तुम्हारी तरह हम लोग भी एक एक साल तक उन शहजादियों के साथ आनंदपूर्वक रहे। अगर हम वह स्वर्ण दरवाजा न खोलते तो हम उनके साथ आनंदपूर्वक रहते। तुम हम लोगों से अधिक बुद्धिमान दिखाई देते थे, फिर भी तुम वह सोने का दरवाजा खोलने से बाज न आ सके और अपने को ऐसी मुसीबत में डाल बैठे। अच्छा, यह तो हम तुम्हें पहले ही बता चुके हैं कि अब यहां ग्यारहवें आदमी के रहने के लिए स्थान नहीं है। तुम्हारे लिए यही उचित होगा कि तुम यहां से बगदाद जाओ, जहां का रास्ता हम बता देंगे। वहां तुम्हें ऐसा व्यक्ति मिलेगा जो तुम्हारे दुख दूर करेगा। उनकी सलाह मानकर मैं बगदाद पहुंचा। रास्ते में दाढ़ी मुंह और भवें मुड़वा दी और फकीरों के वस्त्र पहन लिए। चलते चलते बहुत दिन बाद आज शाम को बगदाद पहुंचा। परकोटे पर इन दोनों साथियों से भेंट हुई। फिर तुम्हारे घर आए, जहां तुमने हमारा बड़ा सत्कार किया। जब तीसरा फकीर अपना हाल कह चुका तो जुबैदा ने उससे और उसके दोनों साथियों से कहा कि मैंने तुम तीनों का अपराध माफ किया, अब तुम लोग यहां से चले जाओ। एक फकीर ने कहा कि आप कृपा करके हमें इतनी इजाजत दें कि हम यहां रुककर इन बाकी तीन आदमियों की कहानी भी सुन लें।
जुबैदा ने खलीफा, जाफर और मसरूर की ओर देखकर अपना अपना हाल कहने का इशारा किया। वह यह तो जानती ही न थी कि यह लोग कितने उच्च पद के हैं, इसीलिए उसने उन्हें अपना अपना हाल सुनाने की आज्ञा दी। खलीफा के वजीर जाफर ने निवेदन किया, हे सुंदरी, हम लोग इस महल में प्रवेश करने के समय ही अपना अपना हाल कह चुके हैं। अब तुमने फिर पूछा है तो कहते हैं कि हम लोग मोसिल से आए हुए सौदागर हैं। हम अपनी व्यापार की चीजें बेचने यहां आए थे और एक सराय में उतरे थे। आज रात के लिए एक सौदागर ने हमें खाने का निमंत्रण दिया। जब हम उसके घर पहुंचे तो उसने हम लोगों को अत्यंत लजीज खाना कराया और बढ़िया शराब पिलाई। फिर देर तक उसके यहां संगीत और नृत्य का कामक्रम चला। वहां का शोर इतना बढ़ा कि गश्त पर निकले सिपाही आ गए। उन्होंने कई लोगों को गिरफ्तार कर लिया। हम लोग तकदीरशाली थे कि किसी प्रकार बचकर निकल आए, लेकिन रात अधिक बीत जाने के कारण हमारी सराय का दरवाजा बंद हो गया था। हम लोग परेशान थे कि रात कहां बिताएं। इधर उधर भटकते हुए तुम्हारी गली में आ गए। तुम्हारे घर में हंसने बोलने और गाने बजाने की आवाजें आ रही थीं, इसीलिए हमने दरवाजा खुलवाया। तुमने कृपा कर हम लोगों का आदर सत्कार किया। यही हमारी कहानी है। वजीर ने यह बात इतने आत्मविश्वास और इतनी कुशलता से कही कि जुबैदा को उसकी सत्यता में विश्वास हो गया। उसने कहा, अच्छा, हमने तुम्हारा भी अपराध माफ किया और अब तुम सब यहां से चले जाओ। वे लोग उठने में झिझके तो जुबैदा ने क्रोध में भरकर कहा, जाते हो या जान देना चाहते हो? उसकी डांट सुनकर वे सातों व्यक्ति मजदूर, तीनों फकीर, खलीफा और उसके दोनों साथी चुपचाप उठकर बाहर आ गए, क्योंकि सात हबशी नंगी तलवारें लिए उनके सर पर खड़े थे। सातों व्यक्तियों के घर से निकलते ही स्त्रियों ने घर का दरवाजा बंद कर लिया। बाहर आकर खलीफा ने इन फकीरों से कहा कि इतनी रात बीत गई है, अब तुम लोग कहां जाओगे, क्योंकि तुम इस शहर से परिचित भी नहीं हो। उन तीनों ने कहा कि हम लोग भी इसी चिंता में हैं। खलीफा ने कहा, तुम लोग हमारे साथ आओ, हम तुम्हारी सहायता करेंगे। ये कहकर खलीफा ने वजीर के कान में कहा कि इन तीनों को अपने घर ले जाकर ठहराओ और कल मेरे दरबार में हाजिर करो। इसलिए वजीर जाफर उन तीनों फकीरों को अपने घर ले गया और इधर मसरूर सहित खलीफा भी अपने महल में आ गया। खलीफा शयन कक्ष में जाकर अपनी शैया पर लेट गया, लेकिन उसे सारी रात नींद नहीं आई। उसने जो कुछ देखा सुना था उसका वैचित्र्य उसके चित्त से उतरता ही नहीं था। वह इसी चिंता में था कि यह बात जान ले कि जुबैदा कौन है और उसने दोनों कुतियों को क्यों मारा और फिर क्यों प्यार किया। साथ ही उसे यह जानने की भी बड़ी इच्छा थी कि अमीना के शरीर पर जो काले निशान पड़े हैं उनका क्या राज है।
सुबह वह नित्य कर्म, नाश्ता आदि से निश्चिंत होकर दरबार में गया और सिंहासन पर बैठ गया।
कुछ देर में वजीर ने आकर उसे प्रणाम किया। खलीफा ने वजीर से कहा, जब तक मैं उन तीनों स्त्रियों और दोनों काली कुतियों का पूरा हाल न जान लूंगा, मुझे चैन न मिलेगा। इसी कारण मुझे रात भर नींद नहीं आई है। तुम तुरंत जाओ और उन तीनों फकीरों और तीनों स्त्रियों को मेरे सन्मुख उपस्थित करो। वजीर ने उस मकान में जाकर पिछली रात की बातों का जिक्र किए बगैर उन तीनों स्त्रियों से कहा कि खलीफा तुम लोगों से कुछ बात करना चाहते हैं, तुम दरबार में चलो। इसलिए वे तीनों अपने ऊपर बुर्का डालकर वजीर के साथ चल दीं। रास्ते में वजीर ने अपने घर होते हुए तीनों फकीरों को भी बगैर उन्हें कुछ बताए अपने साथ ले लिया। खलीफा उन स्त्रियों और फकीरों को देखकर बड़ा खुश हुआ। उसने तीनों स्त्रियों को अपने पीछे की ओर पर्दे के पीछे बिठाया ताकि दरबारियों और सेवकों पर प्रकट हो जाए कि ये सम्मानीय महिलाएं हैं। फिर उसने उन तीनों फकीरों को, जो दरअसल राजा और शहजादा थे, उनकी हर्षठा के अनुसार अपने समीप आसन दिए। स्त्रियों के आसन ग्रहण करने के बाद खलीफा ने उनकी ओर मुंह करके कहा, कल रात मैंने मोसिल के सौदागर के रूप में तुमसे भेंट की थी। हमारी बातों से तुम लोगों को कुछ दुख हुआ था और इसीलिए तुम हम लोगों से नाराज हुई थी। मैंने आज जो तुम्हें बुलाया है वह इसलिए नहीं कि मैं तुम लोगों को कोई दंड देना चाहता हूं। मैंने वह बात तो भुला दी है। मैं तुम्हारे आने से बड़ा खुश हूं। तुम में जो सद्बुद्धि है वह यदि बगदाद की सारी स्त्रियों में आ जाए तो कितना अच्छा हो। हालांकि हमने अपना वादा तोड़कर तुम्हें दुख पहुंचाया, लेकिन फिर भी तुमने हम लोगों पर कृपा करके हमें छोड़ दिया। खलीफा ने आगे कहा, कल रात में मोसिल का सौदागर था और तुम्हारे आदेश में था। इस समय मैं हारून रशीद, अब्बास वंश का सातवां खलीफा और हजरत मोहम्मद का वंशज हूं। मैंने तुम्हें इसलिए बुलाया है कि मैं जानूं कि तुम कौन हो और तुम तीनों में से एक औरत के कंधों पर काले निशान किस लिए हैं। हालांकि खलीफा ने यह सब स्पष्ट शब्दों में उनसे कहा था, तथापि वजीर ने एक बार फिर इन बातों को दोहरा दिया। यह सुनकर जुबैदा ने आप बीती आरंभ कर दी। इस वीडियो में कहानी यहीं तक। आगे के लिए आपसे मिलते हैं अगली वीडियो में। ऐसे ही और भी ढेरों मजेदार kahaniya, हैरान कर देने वाले किस्से, अनसुलझी घटनाएं, रहस्य और जानकारियों के लिए अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक जरूर कीजिए और शेयर कीजिए। नोटिफिकेशन के लिए राइट साइड जो नीचे बेल आइकन है इसको दबा दें ताकि लेटेस्ट अपडेट आपके पास सबसे पहले पहुंचे। तब तक के लिए हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए।